गाइस, मैं हूँ प्रीति और आप सभी का pihu Prince world में स्वागत है। आशा करती हूँ आज का दिन आपका शुभ बीत रहा होगा। आज के video में कोई इन्फॉर्मेशन वाली चीज़ें नहीं बताऊंगी, आज के video में सिर्फ thank you कहूँगी। आज मेरे जो सब्सक्राइबर है 25,000 हो चुके हैं। आप लोग का विश्वास इतना बढ़ा कि मेरे जो सब्सक्राइबर के काउंट है 25,000 हो चुके हैं। आज के video में आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि ये चैनल बनाने का मोटो क्या था, क्यों बनाया, pihu Prince नाम ही क्यों रखा और मेरे सब्सक्राइबर्स यहाँ ज़ीरो से लेके 25 का जो जर्नी है वो किस तरह से मैंने कंप्लीट किया। ये जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप मेरे लाइफ के सारी चीज़ें से पहलू हो जाओगे कि क्या हो, हुआ था मेरे साथ, क्या रहा था इस जर्नी में मेरे साथ। तो video बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसलिए अंत तक बने रहिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। फ्रेंड्स, मैंने ये जो चैनल चल बनाने से पहले, pihu Prince world बनाने से पहले प्रीति किचन नाम का एक चैनल बनाया था, जिसमें ना मैं अपने जो रेसिपीज़ है, जो जो मैं रेसिपी बनाती हूँ, जिस जो मेरी रेसिपी बनाने मतलब खा के जो सबको अच्छा लगता है वो चैनल बनाया था और उस पर रेसिपी वीडियोस डालती थी। वो चैनल भी इसलिए बनाया था क्योंकि मेरी जो फ्रेंड है उसको है ना मेरे जो रेसिपीज़ थे उसको जानने थे, उसकी शादी हो गई थी और वो जानने थे कि वो सारी चीज़ें मैं कैसे बनाती हूँ और मैं सिर्फ फ़ोन पे वीडियो कॉल पे बताती थी तो उसे समझ में नहीं आता था। फिर मैंने सोचा कि मैं कहीं क्यों ना मैं ना वीडियोस बना के चैनल पे अपलोड करूँ, तो उस वजह से वो चैनल मैंने क्रिएट किया और फर्स्ट video उसके ऊपर चावल कैसे बनाते हैं वो अपलोड किया था। तो वैसे ही उसका जो सफ़र है वो चलता रहा चलता रहा, पर उस चैनल पे मुझे कोई व्यूज़ नहीं आते थे। मैं बहुत मेहनत करती थी, वीडियो शूट करना, एडिट करना, अपलोड करना, आप लोग को मालूम है कितना डिफ़िकल्ट काम है, सारी चीज़ें करती थी। उस टाइम में मैं प्रेग्नेंट भी रह गई थी, तो मेरी जो फर्स्ट बे, बे, बच्चा है वो Pihu है और उस टाइम में प्रेगनेंसी थी Prince की। तो फिर उसके बाद ऐसा हुआ कि Prince होने वाला था और उस चैनल को मैं ज़्यादा टाइम नहीं दे पा रही थी और उस चैनल पे कोई रीच भी नहीं हो रहा था, कोई व्यूज़ भी नहीं आते थे और वो जो भी व्यूज़ आते थे जो मैं व्हाट्सअप और ऐसे जि, जितने भी जानने वाले लोग को मैं अपलोड करके देती थी। फ्रेंड्स, वो टाइम भी आ गया 3 जैन 2020, जिस टाइम पे Prince का जन्म हुआ। फिर उसके बाद मुझे टाइम ही नहीं मिलता था कि उस पर वीडियोस बनाऊं। मेरे पास एक्चुअली मैं ये था कि बहुत सारे Pihu के जो वीडियोस थे ना, मतलब बचपन के वीडियोस हो गए, बहुत सारे मम्मा देखो बनाते हैं वीडियोस, फ़ोटोज़ हो गए, और Prince का भी जो जर्नी शुरू हुई थी, शुरुआती मालिश का, उसको नहलाने का, इतने सारे वीडियोस जो है ना फ़ोन में बहुत ज़्यादा स्पेस करने लगे थे। फिर मैंने सोचा कि ये जो Pihu प्रीति जो किचन है, प्रीति किचन, उसको है ना नहीं ऑपरेट करते हैं और एक नया चैनल बनाते हैं। एज अ फ़ोटो एल्बम के तरह रखूँगी। जब भी मैं मेरा मन करेगा इस पर वीडियोस देखते रहूँगी। कोई देखे ना देखे, सब्सक्राइबर हो ना हो, पर मैं इस पर डेली वीडियोस अपलोड करूँगी। जो भी Pihu के साथ मस्ती है अब और जो भी Prince के साथ मस्ती किया है, डेली वीडियोस में डाल दूँगी। बाकी मेरा जैसे एल्बम होता है ना लोगों का फ़ोटो एल्बम, मेरा वीडियो एल्बम हो जो यूट्यूब चैनल पर रहेगा और इसको कभी एक्सपायरी भी नहीं होगी। तो फिर मैंने ना एक एक करके एक एक करके वीडियोस डालते गई अपने Pihu के daily routine, Pihu का पहला वर्ड क्या क्या था, Pihu का पहला कदम कैसा था, Prince ने कैसे करवट लिया, Prince के पहले दांत की जर्नी, Prince का मतलब उल्टी करना, डकार लेना, सब चीज़ इस पर अपलोड किया। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि जब मैं ना मैंने मालिश का जो वीडियो है Prince का, मालिश का, नहाने का और उसे स्वैंडल करने का वीडियो जब मैंने अपलोड किया ना, तो उसमें से मालिश नहाने वाला जो वीडियो था ना, Prince को किस तरह से बच्चे को न्यूबॉर्न बेबीज़ को नहलाते हैं, वो वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हुआ और सबको बहुत ज़्यादा पसंद आया वो वीडियो। उसके बाद मैंने मालिश के वीडियोस अपलोड किए थे, वो भी बहुत ज़्यादा हाइक पे थे और स्वैंडल वाले वीडियोस जो है वो आज भी हाइक पे है। उस वाले वीडियो से मेरे जो एक हज़ार सब्सक्राइबर का जो काउंटडाउन था वो पूरा हुआ और देखते ही देखते जो मेरा चार हज़ार घंटे का जो टाइमिंग था वो भी पूरा हुआ। जब मेरा ये दोनों चीज़ें पूरी हुई तब उसके बाद एक नया चीज़ था कि इसको रिव्यू में दिया जाए, तो उसके लिए भी मैंने सर्च किया कि कैसे रिव्यू किया मतलब दिया जाता है। फिर मैंने अपने चैनल को रिव्यू में दिया और ऑलमोस्ट एक महीने के अंदर अंदर जो मेरा चैनल है मोनेटाइज हो गया। जो Prince जो है पैदा हुआ था थर्ड जैन 2020 में और मैंने अपना ये जो चैनल चालू किया फिफ्टीन फैब 2020 में। मेरा जो चैनल है करीबन सात आठ महीने के बाद मोनेटाइज हो गया। फिर इस मोनेटाइजेशन के बाद आपका रूल है कि यूट्यूब का कि हंड्रेड डॉलर्स होने के बाद ही हमारी जो अर्निंग है first payment आपके अकाउंट में आएगा। उससे पहले आपको दस डॉलर कंप्लीट करने होंगे। दस डॉलर जैसे कंप्लीट होगा तो बैंक का जो प्रोसीजर है वो कंप्लीट होगा और उसका है ना IFSC code, Swiss code, bank branch सब देना होगा। इसलिए मैंने है ना एक नया बैंक अकाउंट खोला जिसमें स्विस कोड सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल थी। उन्होंने कहा क्यों चाहिए स्विस कोड, तो मैंने कहा कि मेरा अकाउंट है, बाकी चैनल है, यूट्यूब का, इस वजह से मेरे उसमें से पैसे आएंगे। तो फिर उसके लिए यूट्यूब वालों ने बोला ये कोड चाहिए, तो मैंने है ना सारे चीज़ें बैंक ने दिया और मैंने है ना ऑनलाइन अपलोड कर दिया। ये सारी चीज़ें हो गई, टेन डॉलर्स भी हो गए। फिर एक दिन ऐसा आया कि जब मैंने नहाने वाला वीडियो था ना, Prince का नहाने वाला वीडियो, वो अचानक से यूट्यूब से डिलीट हो गया। उस दिन मुझे बहुत ज़्यादा शौक हुआ कि अभी अभी तो मेरी चीज़ें अच्छे से सेटल होने लगी थी और वो वीडियो डिलीट हो गया। तो ये कहा गया था कि न्यूबॉर्न बेबीज़ को, मतलब कि मैं मैंने तो ऐसे ही वीडियोस लिया था जिस तरह से बच्चे नहाते ही है, तो बोलते हैं कि इस तरह से वीडियोस नहीं लेना है, ये गलत है और बच्चों की सेफ्टी के ख़िलाफ़ है, इस वजह से वीडियो वापस नहीं आएगा और ये डिलीट रहेगा। उस टाइम में मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चली गई थी। फिर मैंने कई दिनों तक वीडियोस भी नहीं अपलोड किए थे। इतनी मेहनत करने के बाद आखिरकार वीडियो वायरल हुआ, चैनल मोनिटाइज हुआ, टेन डॉलर्स भी बने। फिर उसके बाद ये सारी चीज़ें हुई। फिर बोले चलो जाने दो, मालिश वीडियो और स्वेडल वीडियो जो है वो तो सही है, चल रहा है ना, वो सोच के मैंने और वीडियोस अपलोड करते गए। इनफैक्ट मैं जब जब ये वीडियोस अपलोड करती थी ना, तो कमेंट सेक्शन में जिस तरह से आज कमेंट आता है ना, वैसे पहले भी कमेंट आता कि इस टॉपिक पे वीडियो बनाओ ज़्यादा चलेगा, इस टॉपिक पे वीडियोस बनाओ तो ज़्यादा चलेगा। तो मैं उसी वैसे टॉपिक्स पे वीडियोस बनाती गई। आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो, जैसे कि अनडिसेंडेड टेस्टीज़ हो गया, खतना हो गया, या फिर फिमोसिस हो गया, paraphimosis हो गया, ये सारे चीज़ें रिक्वेस्टेड थे, मेरे दिमाग से नहीं निकले थे। इनफैक्ट ये सारी चीज़ें होते भी है, ये सारी चीज़ें के बारे में बिल्कुल एक परसेंट भी नॉलेज नहीं था मुझे। इनफैक्ट मैंने सोचा भी नहीं था ये सारी चीज़ें टॉपिक के बारे में बनाऊंगी, पर आप लोग के कमेंट आते गए, उस टॉपिक पे वीडियो बनाती गई मैं। वो भी चल रहे थे वीडियोस, उससे भी सब्सक्राइबर आ रहे थे, पर अर्निंग उससे नहीं होती थी, क्योंकि यूट्यूब का रूल है कि बच्चों पे जो वीडियोस है उस पे अर्निंग नहीं होती, मतलब कि उन पे जो भी अलग चीज़ें होती है ना उन पे भी अर्निंग नहीं होती है, और नॉर्मल वीडियो होता है ना उस पे अर्निंग होती है। फिर एक और दिन आया जिस पे है ना फिर से यूट्यूब ने कहा कि जो मालिश वीडियो है वो भी रिमूव कर दिया जाएगा, क्योंकि इस ये भी नहीं दिखा सकते। तो उस दिन मैंने ना डिसाइड किया कि मैं वीडियोस बनाती जाऊंगी और ये सारे चीज़ें नहीं सोचूंगी, ये चीज़ें नीचे को निकल गई, डिलीट हो गया, अब क्या होगा, मेरे चैनल का क्या होगा। वीडियोस बनाते जाएंगे, कभी ना कभी तो सक्सेस मिलेगा ही। उसके बाद बहुत सारे वीडियोस बनाए पॉटी के ऊपर, ब्रेस्ट फीडिंग के ऊपर। एक दिन मैंने ब्रेस्ट फीडिंग के ऊपर वीडियो बनाए, वो बहुत ज़्यादा पसंद किया गया। तो मैंने सोचा कि चलो ब्रेस्ट फीडिंग के ऊपर सीरीज़ ही कर देते हैं। बहुत सारे लोगों को बहुत सारी जानकारी नहीं है, क्योंकि मैंने दो बच्चे पैदा किए तो मुझे बहुत सारी जानकारी हो गई है अभी। कैसे हैंडल करना है, कैसे ब्रेस्ट फीड करना है, बच्चों को कैसे पकड़ना है, सारी चीज़ें इस वीडियोज़ के थ्रू मैं आप लोग के साथ लेते आई।
उन सारे वीडियोस को आपने पसंद किया और मैं डेली व्लॉग्स भी डालती हूँ, जो आप लोग थोड़ा बहुत पसंद करते हैं और नहीं भी पसंद करते हैं। आप लोग वो सारे वीडियोस देखना भी नहीं चाहते, कोई कोई देखना चाहता है। तो फिर फ्रेंड्स ये जो जर्नी है वो वैसी की वैसी चलती रही। फिर एक दिन आया जो मेरा first payment जो हंड्रेड डॉलर्स है वो कंप्लीट हो गए। इस first payment को आने में मुझे दो साल लग गए। मतलब कि टू थाउजेंड में टू थाउजेंड ट्वेंटी में मेरा जो चैनल है वो मोनिटाइज हो गया। धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके zero point one percent, zero point two percent, two, zero point five, zero point twenty, इस तरह से मेरे जो अर्निंग के जो है वो बनते रहे। और करीबन दो साल बाद इस साल मुझे है ना first payment आ चुका है, मतलब कि हंड्रेड डॉलर बन गए और मुझे भी first payment आया। मैंने क्या किया है वो उस first payment का, उसके लिए जो वीडियोस है मैं आगे लाऊंगी, क्योंकि मैंने है ना सोचा कि फुल फ्लैश video बनाऊं, इस तरह से बातें ना करूं जिस तरह से अभी बोल रही हूँ ना उस तरह से नहीं, फुल फ्लैश video बनाऊं कि मैंने पूरे पैसे मैंने कैसे खर्च किए और क्या क्या किया और कितना आया है वो तो आपको मालूम ही है, हंड्रेड डॉलर आया है, आप जाके देख सकते हो। इनफैक्ट ये रूल भी है, फिफ्टीन परसेंट कट होके आता है, मतलब कि यूट्यूब का रूल है, जो भी इंडिया वगैरह जो भी फ्रेंच जो कंट्रीज़ है जिससे फ्रेंडशिप है अमेरिका की, उसका ना फिफ्टी परसेंट फिफ्टीन परसेंट जो अर्निंग है वो कट के आएगी और प्लस इंडियन टैक्सेस कट के मिलता है, टीडीएस मतलब जिसे कहते हैं वो कट कुट के बहुत कम हो जाता है पर आता ज़रूर है। अब चलिए सारी चीज़ें बता दी, सारी जर्नी बता दी और अर्निंग भी बता दी। अब चलिए बताती हूँ ये चैनल का नाम pihu Prince world ही क्यों रखा मैंने। तो इसलिए रखा क्योंकि मैंने शुरू में आपसे कहा ना कि मैंने अपने Pihu Prince की जो जर्नी है, जो चीज़ें मैंने शूट की थी, फ़ोटोज़ लिए थे, वो सारी चीज़ें इस पर अपलोड करती थी। तो फिर उनका ही दुनिया हुआ ना, एल्बम Pihu Prince एल्बम ही हुआ ना, तो इसलिए मैंने Pihu Prince world नाम रखा। इसलिए मैं आज भी सबको कहती हूँ कि ये जो चैनल है उन्हीं का ही है, Pihu Prince का। जो भी अर्निंग है वो उनकी फर्स्ट इनकम है, मतलब कि मेरी नहीं, इस चैनल की नहीं, Pihu Prince world, Pihu Prince की फर्स्ट इनकम। इस video तो बहुत बड़ा हो जा रहा है, इसलिए मैं आज का जो video है यहीं पे ख़त्म करती हूँ। और आप और कौन जानकारी चाहिए मेरे पर्सनल लाइफ से तो कमेंट के सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो आने वाले वीडियोस में क्वेश्चन एंड आंसर के थ्रू मैं ना आपके जो कमेंट्स हैं उसके आंसर सब कुछ दे दूँगी। ये बाय, मिलते हैं नेक्स्ट video में। मैं Pihu Prince, यहाँ तक video देखा है तो धन्यवाद। चलिए बाय।